नमस्कार, विपोर्पिंट डॉटें में आपका स्वागत है। मैं हूँ अकांगशा यादव। सावन का महीना शुरू हो गया है। आज हम आपको लेचलते हैं कानपुर के एतिहासि आनन्देश्वर मंदिर। मानिताओं के मिसार इस मंदिर का इतिहास महाभारत काल के पहले का है। हर हर महादेव। जी अकांशा जैसे कि आप मेरे पीछेस देख सकती है कि यहाँ श्रदवालों की बहुत जादा भीड है। और साथ सावन का पहला दिन है तो आज ही श्रदवालों की भीड जहां से जैमा हो गई है। दिव्या, सबसे बड़ी बात यहाँ है कि सावन का महीना शुरू हो गया है तो कुरोना को लेकर मंदिर प्रशाशन की तरव से क्या वेवस्था हैं नजर आ रही है। मेंड गेट से कुछ दूरी पर ही प्रशाशन ने बेरिट गेट लगा दिया है कि जिससे की पार्किंग एरिया उसके पहले ही हो जाती है और लोगों को वहां से एंदर पैदल आना है। आप का से आएं। बरदा पांट से। आप अंदर शर मंदर में हमेशा आते हैं। हाँ बेटा। तो सावन में जैसे की आप आए हैं और करोना का महान चल रहा है। तो मंदर की प्रशाशन की तरफ से क्या वेवस्था आपने देखी। वेवस्था हिया रहता कि करोनक समय दे सब पर रदबंद रहता वेटा। आज खुड़ा हाई। इसिंगमारें पहले आए हैं। कि मतलब देखें पट खुड़ा हाती नहीं। तो सोजे देनें बहुत भी आते हैं। तो सोजे से आए पहले। आप कांच से आए। मैं मैं आया हूं बर्रा पांच से। हमेशा। मैं हर सावन यहां आता हूं रात में। और पिछली साल तो खैर बंद ही था। अनंधिस पर मंदिर। इस साल साइद पट खुल गए हैं। तो इस साल थोड़ा उमंग नजर आ रही है। मुझे भी नियूस में यह पता लगा था कि शायद अभी दर्शन नहीं हो पाएंगे। जैकिन आज भी मैं अभी डेडिस अपने यही बोल रहा था कि आप चलो मेरे साथ हो सकता है बाबा की कृपा हो जाए दर्शन हो जाए। सुरक्षित रहें बने रही है विवोल्पिंट डॉटिंग के साथ नमस्कार।